पुलिस पशू तसकरों की धरपकड के लिए शकंजा कसे हुए है। पुलिस द्वारा तसकरों को पकड़ने के लिए नाके लगाय जा रहे हैं। साथ ही गश्त भी बढ़ा दी गई है। बतादे की स्पी बलराम पूर राम टृष्ण साहू के द्वारा अवैध कारोबार को रोकने के लिए कड़ी से कड़ी कारवाई करने के आदेश दिये हुए हैं। इसी कड़ी में सूचना के आधार पर 22 नग गाएं, बैल, बूचोर खाना, जहारखंड, गड़वा की ओर ले जाते हुए आरोपी नाडोल, उर्फ अब्दुल हसीम, निवासी विरेंद्र नगर को पकड़ा गया। आरोपी की उससे में पकड़ा गया जब वह अपने सहीयोगियों के साथ जंगल के रास्ते मारते पीटते पश्वो को लेकर जा रहा था। मोके पर से आरोपी डेमन कोडाकू को भी गिरफतार किया गया। तदा अन्या आरोपी जंगल एवं रात्री का फाइदा उठाते हुए मोके से फरार होने में सफल रहे। आरोपियों के खिलाफ पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है। आरोपी को न्याया लेके समक्ष पेश किया गया। जहां से आरोपी को जेल भेज दिया गया। बलरामपूर से समवाद दाता आजे कुश्वाहा की रिपोर्ट ऐसे ही लेटेस टोबरे पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर आड़ सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। स्थास्टाइब करें। लाइब करें। झाल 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 झाल